आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ पे हमें बोला है कि draw the Lewis structures of K2O and MgCl2। तो यहाँ पे देखो हमें इनका Lewis structure draw करना है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो आपका जो ये K2O and आपका क्या है MgCl2, ये हमारे क्या होते हैं, आयनिक कंपाउंड्स हैं। ये हमारे क्या है, आयनिक कंपाउंड्स हैं। ये हमारे आयनिक कंपाउंड है। तो अब आयनिक कंपाउंड्स में बेसिकली क्या होता है, देखो आयनिक कंपाउंड में हमारा एक जो एटम है, आपका एक एटम क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को कम्प्लीटली लूज कर देता है, इलेक्ट्रॉन्स को लूज करता है, और जो आपका दूसरा एटम है वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन्स को गेन करता है। दूसरा एटम क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को गेन करता है। तो देखो यहाँ पे अब हमें क्या ध्यान रखना होता है कि यहाँ पे जो आपकी कंडीशंस है वो हमारी यही कि हमें पहली चीज़ तो हमें इनके वैलेंस इलेक्ट्रॉन पता होने चाहिए, आपको वैलेंस इलेक्ट्रॉन पता होना चाहिए। दूसरी चीज़ आपको क्या ध्यान रखनी होती है कि इनका जो ऑक्टेट है वो आपका क्या होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए। हमें ये चीज़ भी देखनी होती है कि हमारा ऑक्टेट क्या होता है, मतलब कंप्लीट हो। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, देखो फर्स्ट में, फर्स्ट में आपको क्या गिवन है, K2O। तो अगर मैं पोटेशियम की बात करूँ तो यहाँ पे इसकी आउटर मोस्ट कॉन्फ़िगरेशन देखनी है, या फिर हम इसकी इलेक्ट्रॉनिक लिख लेते हैं। 19 होता है इसका अटोमिक नंबर, तो मेरा one S two, two S two, two P six, three S two, ये आपका three P six and four S one, इस तरीके से होता है। एंड अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन की तो इसका अटोमिक नंबर आपका क्या होता है, 8 होता है। तो हमारा क्या होता है, one S two, two S two and two P four हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या देखना होता है, देखो यहाँ पे अब क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, लूज और गेन। तो बेसिकली यहाँ पे अगर आप देखो तो पोटेशियम के पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है इसके आउटर मोस्ट में। एंड यहाँ पे अगर ऑक्सीजन की बात करूँ तो इसके पास क्या है, छः इलेक्ट्रॉन्स है। क्या है, छः इलेक्ट्रॉन्स है आउटर मोस्ट में। तो अब यहाँ पे क्या होगा, देखो कि जो मेरा पोटेशियम है, या तो ये क्या करेगा, खुद एक इलेक्ट्रॉन गेन कर ले अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए, या फिर क्या करे, एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर दे अपना ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए। तो अब यहाँ पे क्या होता है कि ये आपका पोटेशियम क्या है, पोटेशियम जो आपका है वो अल्कली मेटल्स है, वो आपका क्या है, अल्कली मेटल है। तो ये क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को लूज करते हैं क्योंकि इनकी लो आयनाइजेशन एनर्जी होती है। तो अब यहाँ पे आपके दो पोटेशियम है, इस तरीके से आपका दो है। अब ये क्या करेगा, इसके पास आउटर मोस्ट में एक एक इलेक्ट्रॉन है। अब हम अगर ऑक्सीजन का देखें तो ये आपका ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के पास 1 2 3 4 5 6 है, यानी कि इसके पास दो इलेक्ट्रॉन्स की कमी है। अब ये क्या कर सकता है, देखो दो इलेक्ट्रॉन ऑब्वियसली गेन करेगा, दो इलेक्-, क्योंकि अब इसको ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए या तो ये दो गेन करे या फिर छः आपके लूज कर दे। अब छः इलेक्ट्रॉन को लूज करना इजी तो नहीं है, तो ये क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन गेन करता है। वो कहाँ से गेन करेगा, तो जो ये मेरा पोटेशियम है ये हमारा इसको क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है। तो जब ये आपके दो इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करता है तो हमारा यहाँ पे क्या आता है, अगर हम इसको लिखें तो ये आपका इस तरीके से आप लिख सकते हो, ये आपका के पॉजिटिव हो जाता है, ये भी आपका के पॉजिटिव है एंड यहाँ पे one two three four five six seven eight इसका ऑक्टेट क्या हो गया आपका? कंप्लीट हो गया और इस पे क्या आ जाता है? टू माइनस चार्ज। तो अगर हम इसका लुइस डॉट स्ट्रक्चर बनाते हैं तो वो हमारा कुछ इस तरीके से बनता है। बेसिकली यहाँ पे आपका क्या करते हैं, दो पोटेशियम आपके इलेक्ट्रॉन्स लूज कर देते हैं और यहाँ पे ये ऑक्सीजन इलेक्ट्रॉन्स गेन कर लेता है। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ये आपका क्या हो गया, यहाँ पे इसके ऊपर क्या होता है आपका प्लस चार्ज, ये आपके दो हैं और यहाँ पे आपका ओ टू माइनस है, ये क्या है आपका ओ टू माइनस है, one two three four five six seven eight, ठीक है। तो ये हो गया। अब बात करते हैं किसकी, यहाँ पे MgCl_2 की। अब मैं यहाँ पे बात करूँ किसकी, MgCl_2 की। तो देखो अब यहाँ पे क्या है, अगर मैं मैग्नीशियम की बात करूँ तो ये मेरा एल्कलाइन अर्थ मेटल है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है, one S two, two S two, two P six, three S two, ये हो गया आपका। अब यहाँ पे क्लोरीन की बात करूँ तो इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है, one S two, two S two, ये मेरा क्या हो जाएगा two P six, three S two, three P five. तो देखो यहाँ पे क्या है, इसके पास आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है, सेवन, सेवन वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। तो यानी कि इसको क्या चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो ये एक इलेक्ट्रॉन क्या करता है, गेन करेगा। अब ये इलेक्ट्रॉन किससे गेन करेगा, देखो यहाँ पे जो मैग्नीशियम है इसके पास क्या है, दो इलेक्ट्रॉन्स है, यानी इसका ऑक्टेट भी कंप्लीट है, तो ये गेन तो करेगा नहीं, तो ये क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को लूज करके इसका ऑक्टेट कंप्लीट कर देता है, ठीक है। तो वो आपका कैसे हुआ, देखो यहाँ पे आपका मैग्नीशियम है, उसके पास क्या है, दो इलेक्ट्रॉन। अब क्लोरीन की बात करूँ तो यहाँ पे क्या होगा कि क्लोरीन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है, one two three four five six seven, and यहाँ पर भी इस वाले क्लोरीन के पास भी हमारा क्या है, सेवन है, तो one two three four five six seven. अब ये मैग्नीशियम क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे इसको और एक इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट करता है, तो यह हमारा क्या बन जाता है यहाँ पे एम जी टू प्लस, क्योंकि इसने दो इलेक्ट्रॉन्स दे दिए, एंड यहाँ पे आपका ये one two three four five six seven eight हो जाएगा। इसके ऊपर क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज। सिमिलरली एक क्लोरीन जो ये यहाँ पे है, one two three four five six seven eight, इसके ऊपर माइनस चार्ज। तो ये हमारा इसका क्या हो गया, लुईस डॉट स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। अब आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, अगर आपको इसको लिखना हो तो ये आपका क्या हो जाएगा, M G two plus, and यहाँ पे आपका क्या है, C L one two three four five six seven eight, और इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, ये आपके दो है, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, इनका लुईस डॉट स्ट्रक्चर हो गया। Okay guys, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।